मन्च पर बिराजमान, राजपाल, दुरौपदी मुर्मूजी, मुक्खे मंत्री जी, केंद्र सरकार और राज़ सरकार के मंत्री और जारखन के मेरे प्यारे भाई और बहनों, जारखन राची कर माटी के सब भाई बहन मन के मोर, बढ़ बहुत बहुत जोहार आप सभी को, पुरे देश और दुनिया को, आंतराश्टिय योग दिवस की बहुत बहुत शुक्त कामना है आज इस प्रभात तारा मैदान से सभी देश वाजियों को सुप्रभातम और आज ये प्रभात तारा मैदान बीश्व के नक्षे पर जुरूर चमक रहा है ये गवरवाज जारखन को मिला है आज देश और दुनिया के नेक हिश्वों में लाखों लोग योग दिवस मनाने के लिए अलग-अलग जगह पर जमा है मैं उन सभी का धन्यवाद करता हूँ योग के दुनिया भर में प्रसार में मीडिया के हमारे साथ ही सोशल मीडिया से जुड़े लोग जिस तरह की एहम भूमी का निभा रहे हैं वो भी बहुत महत्वपून है मैं उनका भी आभार व्यक्त करता हूँ साथियों जारखन में योग दिवस के लिए आना अपने आप में बहुत सुखद अनुभव है आप लोग बहुत सुख़ ही अपने घरों से निकल कर दूर दूर से यहां आए हैं मैं आप सभी का आभारी हूँ बहुत से लोगों के मन में आज यह सवाल है कि मैं पांचवा योग दिवस मनाने के लिए आज आपके साथ योग करने के लिए राची ही क्यों आया भाई और भेनो राची से मेरा लगाव तो है ही लेकिन आज मेरे लिए राची आने की तीन और बड़ी वज़े हैं पहला जसर की जारखन के नाम में ही यह वन प्रदेश है प्रकुर्टि के बहुत करीब है और योग और प्रकुर्टि का ताल में इंसान को एक अलग ही एशास कराता है दूसरी बड़ी वज़े यहाने की यह थी कि राची और स्वास्त का रिष्टा अभी तिहास में दर्ज है पिछले साल 23 सितंबर को पंडित दिंदाल उपाता है कि जन्मजेंती निमित यहान राची से ही हमने आईश्मान भारत योजना की शुरुवात की थी आज दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ केर स्कीम प्रधान मंत्री जन आरो के योजना बहुत कम समय में गरीबों के लिए बहुत बड़ा संबल बनी है भारतियों को आईश्मान बनाने में योग का जो महत्व है उसे भी हम भली भाती जानते हैं समझते हैं इसलिए भी आज राची आना मेरे लिए विशेष है भाई और बहनों अब योग के अभ्यान को मुझे और हम सब को मिल करके एक अलग स्तरपन ले जाना है और यहीं राची आने की मेरी तीसरी और सबसे बड़ी वज़ा वो भी है साथियों योग हमारे देश में हमेशा से रहा है हमारी संस्कृति का अभिन हिस्सा रहा है यहां जार्खन में भी जो छवून नूत्य होता है उसमें आसनों और मुद्राओं को व्यक्त किया जाता है लेकिन यह भी सच है कि आधुनिक योग की जो यात्रा है वो देश के ग्रामेड और आदिवासी अंचल में अभी उस तरह नहीं पहुँची है जैसी पहुचनी चाहिए थी अब मुझे और हम सब को मिल करके आधुनिक योग की यात्रा शहरों से गाउं की तरफ जंगलों की तरफ दूर सुदूर आखरी इंसान तक ले जानी है गरीब और आदिवासी के घर तक योग को पहुचाना है मुझे योग को गरीब और आदिवासी के जीवन का भी अभिन हिस्सा बनाना है क्योंकि ये गरीब ही है जो बिमारी की वजह से सबसे जादा कष्ट पाता है ये बिमारी है जो गरीब को और गरीब बना देती है इसलिए ऐसे समय में जब देश में गरीबी कम होने की रप्तार बड़ी है योग उन लोगों के भी एक बड़ा माध्यम है जो गरीबी से बहार निकल रहे है उनके जीवन में योग की स्थापना का मतलब है उन्हें बिमारी और गरीबी के चंगूल से बचाना साथियों सिर्फ सुविधाओं से जीवन आसान बनाना काफी नहीं है दबाईयां और सरजरी का ही समाधान परियाप्त नहीं है आज के बदलते हुए समय में इलनेस से बचाव के साथ साथ वेलनेस पर हमारा अधीक फोकस होना जरूरी है यही शक्ति हमें योग से मिलती है यही भावना योग की है पुरातन भारतिय दर्शन की भी है योग सिर्फ तभी नहीं होता जब हम आदा गंटा जमीन या मेट पर या दरी पर होते हैं योग अनुशासन है समर्पण है और इसका पानन पूरे जीवन भर करना होता है योग, आयू, रंग, जाती, संप्रदाय, मत, पंथ, अमीरी, गरीबी, प्रांथ, सरहत के भेद, सीमा के भेद, इन सब से परे हैं योग सब का हैं और सब योग के हैं साथियों बीते पाँच वर्षों पर योग को हेल्थ और वैलनेस के साथ जोड़ कर हमारी सरकार ने इसे प्रिवेंटिव हेल्थ केर का मजबूत स्थम बनाने का प्रयास किया है आज हम यह कह सकते हैं कि भारत में योग के प्रती जागरुकता हर कोने तक हर वर्ष तक पहुंची है ड्राइंग रूम से बार्ड रूम तक शहरों के पार्ट से लेकर स्पॉर्ट्स कॉंप्लेक्स तक गली कुचों से वैलनेस सेंटर तक आज चारों तरफ योग को अनुभव किया जा सकता है भाई और भेनो तब मुझे और संतोस मिलता है जब मैं देखता हूं कि युवापीधी हमारी इस पुरातन पद्धदी को आधुनिक्त के साथ जोड रही है प्रचारित और प्रसारित कर रही है युवाओं के इनोवेटिव और क्रियेटिव आइडिया से योग पहले से कहीं अधिक लोगप्रिय हो गया है जीवन्त हो गया है साथियों आज के इस अउसर पर प्राइम मिनिस्टर्स एवर्ड फर प्रमोशन एंड डेवलोप्मेंट अब योगा उसकी गोशना की गई हमारे मंत्री श्री ने की एक जूरी ने इसको निर्णे किया है और पूरी दुनिया में बड़ी मसकत करके इन लोगों को खोजा गया है जिन साथियों को ये पुरस्कार मिला है मैं उनके तपस्या और योग के परती उनके समर्पन की सरहना करता हूँ साथियों इस वर्ष के अंतराश्य योग दिवस का विशा है योगा फॉर हार्ट केर हार्ट केर आज पुरे विश्व के लिए एक चुनवती बन चुका है भारत में तो बीते दो ढ़ाई दसकों में हार्ट से जुड़ी बिमारियों में कई गुणा बढ़ोत्री हुई है दुखत बात यह है कि बहुती कम उम्र के युवाओं में भी हार्ट की समस्या अब बढ़ रही है ऐसे में हार्ट केर एवर्नेस के साथ साथ योग को भी प्रिवेंशार और ट्रीट्मेंट का अहम हिस्सा बनाना जरूरी है मैं हां के स्थानिय योग आस्रमों से भी आग्रह करूंगा कि योग के प्रसार में और आगे बढ़ें चाहे देवघर का रिखिया पीठ योग आस्रम हो राची का योगदा संसंग सखा मठ या अन्य समस्तान वो भी इस वर्ष हार्ट केर एवर्नेस को थीम बना कर आयोजन करे और साथ योग जब उत्तम स्वास्त होता है तो जीवन की नई उचाईयों को पाने का एक जजबा भी होता है ठके हुए शरीर से तूटे हुए मन से न सपने सजाए जा सकते हैं न अर्मानों को साकार किया जा सकता है जब हम उत्तम स्वास्त की बात करते हैं कुछ बाते हैं पानी, पोषण, परियावरण, परिश्रम ये चार थी जे पीने का शुद्ध पानी मिले आवश्यक्ता का अनुसार पोषण प्राप्त हो परियावरण, स्वच्छता, वायू परियावरण हो कुछ भी, पानी का हो, कुछ भी और परिश्रम जीवन का हिस्सा हो तो उत्तम स्वास के लिए ये पाँच चार पर पनिनाम देते हैं Friends, I thank people across the world for joining the Yoga Day celebrations all over the first rays of the sun are being welcomed by dedicated yoga practitioners is a beautiful sight I urge you all to embrace yoga and make it an integral part of your daily routine Yoga is ancient and modern it is constant and evolving for centuries the essence of yoga has remained the same healthy body stable mind spirit of oneness yoga provides a perfect blend of jyaan or knowledge karma or work and bhakti or devotion yoga will make every individual better in thoughts, action and spirit Friends, the importance of practicing yoga is greater than perhaps ever before we live in a time when disease related to lifestyle and stress are increasing this come with the fast routines and pressures at the workplace it pains me to read about bright young men and women being affected by substance abuse alcoholism diabetes and such other reveals Yoga offers a solution to these problems Yoga also furthers unity among people and in our society This can heal several challenges that our world faces Friends Peace Harmony have always been associated with yoga On the occasion of the fifth international yoga day Later our motto be Yoga for peace Harmony and progress Shanti I miss you Being true with yoga and want to be love entire day you have been एक प्रभावी कदम उठाए है जिनका लाब भी देखने को मिल रहा है पविश को देखते हुए हमें योग को हर व्यक्ति के जीवन का हिस्सा बनाने के लिए स्वभाव बनाने के लिए निरंतर काम करना है इसके लिए योग से जुड़े साधवकों सिक्षकों और संगठनों की भूमे का बढ़ने वाली है योग के करोडों लोगों के जीवन का हिस्सा बनाने के लिए मैन पावर को तयार करना भी हुमन डिसोर्स डेवलप्मेंट भी बहुत ज़रूरी है ये तभी संभव है जब हम योग से जुड़े स्टांडर्स और इंस्टिटूशन्स को विक्सित हो और इसलिए हमारी सरकार इसी सोच के साथ आगे बढ़ रही है साथियों आज हमारे योग को दुनिया अपना रही है तो हमें योग से जुड़ी रिसर्ट पर भी जोड़ देना होगा जैसे हमारे फोन का सॉपट पर लगातार अपडेट होता रहता है वैसे ही हमें योग के बारे में जानकारी दुनिया को देते रहना है इसके लिए जरूरी है कि हम योग को किसी दाइरे को बांद कर ना रखे योग को मेडिकल, फीजियो थेरपी, आर्टिफिशन इंटलिजेंस इन से भी जोड़दा होगा इतना ही नहीं हमें योग से जुड़ी प्राइवेट एंटरप्राइज स्पिरीट को भी प्रोसाइट करना पड़ेगा तभी हम योग का विस्तार कर पाएंगे हमारी सरकार इन आवश्यक्ताओं को समझते हुए अनेक शेत्रों में काम कर रही है मैं आपको अच्छे स्वास्त की कामना के साथ एक बार फीर आंतराश्टी योग दिवस की अनेक अनेक शुब कामना ही देता हूँ और मैं आशा करूंगा क्या आप सभी यहां जितने योगा के प्रयोग हम करने वाले हैं जादा न करे इतना ही लेकिन लगातार उसके डूरेशन बढ़ाते जाएं आप देखना अधूरत लाब अपने जीवन में होगा मैं फिर से एक बार आपको उत्तम स्वास्त के लिए शांती सद्भाव और समनवाय वाली जिन्दगी के लिए बहुत बहुत शुब कामना ही देता हूँ आईए अब हम योगा बात शुरू करते हैं मैं जारखन सरकार का भी बढ़ाई देता हूँ कि बहुत ही कम समय में इतना बड़ा उन्होंने आयोजन किया पहले से उनको भी पता नहीं था दो सप्ता पहले ही नई सरकार बनने के बाद राची में इतना बड़ा कारकम करने का विचार आया लेकिन इतने कम समय में जारखन वासियों ने जो कमाल करके दिखाई हैं मैं आपको सरकार को भी बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ धन्यवाद धन्यवाद सर